अरे पक्षियों, अभी मुझे उल्लू सेठ ने बताया है कि हमारे जंगल में जोरदार बारिशें होने वाली हैं। क्या बारिशें? अरे रे कालू कौवे, ये तुम क्या कह रहे हो? तोते, मैं सच कह रहा हूँ, हमारे जंगल में सच्ची में बारिशें होने वाली हैं। अरे रे, पिछले साल की बारिशों ने तो हम सब पक्षियों के घर तोड़ दिए थे, हमारा कितना नुकसान हुआ था। लगता है इस बार भी ये बारिशें हमें बहुत नुकसान देकर जाएंगी।
कालू कौवे, तोते, ये तुम दोनों कैसी बातें कर रहे हो? बारिश का मौसम तो हमारे जंगल के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर बारिशें ना हो तो हमारे जंगल में जो फसलें हैं वे पूरी तरह से ख़राब हो जाएं। हाँ हाँ मीनू चिड़िया, आखिर तुम्हें क्यों बुरी लगेगी बारिश? क्योंकि तुम्हारे पास तो अपना लकड़ियों का मजबूत घर है। आखिर सारी परेशानियां तो हम गरीब पक्षियों के लिए हैं। हम बारिश के मौसम में जाएं तो आखिर कहाँ जाएं? बुलबुल बहन, मुझे पता था कि बारिशों का मौसम आने ही वाला है, इसीलिए मैंने पहले से ही अपना लकड़ियों का घर बना लिया था। आप सब पक्षी चाहते तो ये कर सकते थे, लेकिन इसमें सारी गलती आप सब पक्षियों की है और अब आप सब पक्षी अपनी गलती मुझ पर डाल रहे हैं। याद करें आप सब पक्षी, मैंने कुछ ही दिनों पहले आप सबसे कहा था कि बारिशों का मौसम आने वाला है, आप सब पक्षी अपने पक्के घर बना लें, लेकिन किसी पक्षी ने मेरी बात ही नहीं मानी।
लेकिन मीनू चिड़िया, जो भी हो, हम सब पक्षी बारिश को कभी पसंद नहीं करेंगे। बस
बस फिर क्या था, कुछ ही देर के बाद जंगल में तेज बारिश शुरू हो जाती है। बारिश के कारण सब पक्षी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और सब पक्षी बारिश को बुरा भला कहने लगते हैं।
कालू जी, अगर मैं बादलों पर काबू कर सकती तो मैं हमारे जंगल में कभी बारिशें होने ना देती।
हाँ रानी, मेरा तो दिल करता है कि मैं किसी दिन इन बादलों को बहुत बुरा भला कहूँ कि वे गुस्से में कभी भी हमारे जंगल में वापस ना आए और कभी भी हमारे जंगल में बारिशें ना हो।
वहीं दूसरी तरफ तोता और इसका बेटा भी बारिश को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते थे।
मेरे बेटे, शुक्र करो कि इस बार ये बारिशें थोड़ी हल्की हो रही हैं, वरना तो अभी तक हमारा ये कच्चा घर टूट चुका होता, जिस तरह हर बारिश में टूट जाता है। परंतु अब मैं सब पक्षियों को जमा करके बादलों के पास ले जाऊंगा और उन्हें जाकर कहूंगा कि हमारे जंगल में अब से कभी बारिशें ना करें।
पक्षियों की सारी बातें एक बड़ा बादल सुन लेता है और इसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वे बादल अपने सरदार के पास जाता है और उन्हें आकर पक्षियों की सारी बात बताता है।
क्या वे पक्षी बारिश से इतने परेशान आ गए हैं कि वे हमें बुरा कह रहे हैं? एक तो हम उनके जंगल में बारिशें कर रहे हैं और ऊपर से वे पक्षी हमें ही बुरा कह रहे हैं। अगर हम उनके जंगल में बारिशें ना करें तो उनके जंगल की सारी फसलें बर्बाद हो जाएं और सब पक्षी भूखे मरें। बस अब मैंने सोच लिया है कि आज के बाद कभी भी मिट्ठू महाराज के जंगल में बारिशें नहीं होंगी।
हाँ सरदार जी, ये पक्षी हर बारिश में हमें इसी तरह बुरा भला कहते हैं। अब तो हमें इन पक्षियों को सबक सिखाना ही होगा।
हाँ तुम ठीक कह रहे हो, चलो चलो मुझे उन पक्षियों के पास लेके चलो।
फिर सरदार बादल जंगल में पक्षियों के पास चला जाता है।
पक्षियों मैं सब जान गया हूँ कि तुम सब किस तरह बारिश को बुरा कहते हो और हम बादलों की भी बहुत ज्यादा बुराई करते हो। तुम सब पक्षियों को बारिश अगर इतनी ही बुरी लगती है तो ठीक है, अब से तुम्हारे जंगल में बारिशें कभी नहीं होंगी। तुम्हारा जंगल सूख जाएगा और तुम सबकी फसलें भी बर्बाद हो जाएंगी। फिर आकर मुझे मत कहना कि ये सब क्या हो रहा है तुम्हारे जंगल में।
हाय रे सरदार बादल, आप इन पक्षियों की बातों का बुरा मत माने। ये पक्षी तो मूर्ख हैं, इन्हें बारिश के फायदे बिल्कुल भी नजर नहीं आते।
मीनू चिड़िया, अब बस मैंने फैसला कर लिया है कि तुम सब पक्षी अब बूंद बूंद पानी को तरसोगे।
इतना कहकर वे सरदार बादल वहां से चला जाता है।
चलो ये तो बहुत अच्छा हो गया पक्षियों कि बादल हमसे खुद नाराज हो गए और अब हमारे जंगल में कभी बारिशें नहीं होंगी। हाँ कालू कौवे, अब तो हम आराम से अपने जंगल में रह सकते हैं, अब हमें कोई परेशान नहीं करेगा।
काफी दिन गुजर जाते हैं, गर्मियों का मौसम आ जाता है। सारे पक्षियों ने खेत में अपनी अपनी गंदम की फसल लगाई होती है।
बस पक्षियों, अब सबने मिलकर जमीन में गंदम के बीज तो बो दिए हैं, बस अब रोजाना पानी देंगे ताकि हमारी फसल जल्द से जल्द बड़ी हो जाए।
बस तभी वहां पर मीनू चिड़िया आती है।
हाय रे पक्षियों, बहुत बड़ी समस्या हो गई है। मुझे तो समझ नहीं आ रहा कि आखिर तुम सबको किस तरह बताऊं। क्या हुआ मीनू चिड़िया, तुम हमें ऐसे बोलकर क्यों डरा रही हो? कालू कौवे, इस बार हमारे जंगल में कितनी ज्यादा गर्मी हो रही है और तो और बारिशें भी इस बार हमारे जंगल में ठीक से नहीं हुई, जिस कारण जंगल की सारी नदियां सूख गई हैं और अब पानी हमारे जंगल में बिल्कुल भी नहीं है। जमीन को पानी देने की बात तो दूर की है, अब तो इतना पानी भी नहीं है कि हम सब पक्षी पानी पी सकें।
अरे रे, ये तुम क्या कह रही हो मीनू चिड़िया? अगर नदी का पानी सूख गया है तो हम सब पक्षी कहाँ से पियेंगे पानी?
ये सब कुछ तुम पक्षियों की वजह से हुआ है। अगर तुम सब पक्षी बारिश को बुरा ना कहते तो सरदार बादल को कभी बुरा नहीं लगता और हमारे जंगल की नदियां भी कभी नहीं सूखती। मीनू चिड़िया, हम दूसरे जंगल से खरीद लेंगे पानी, लेकिन अपने जंगल में बारिशें कभी होने नहीं देंगे।
बस फिर सब पक्षी दूसरे जंगल से उल्लू सेठ को बुलाते हैं।
उल्लू सेठ, हमारे जंगल में इस बार बहुत कम बारिशें हुई थीं, जिस कारण हमारे जंगल की नदियों का पानी सूख गया है। हम चाहते हैं कि आपके जंगल की नदियों का पानी खरीदें ताकि हम अपनी जमीनों को अच्छे से पानी पिला सकें।
अरे नहीं नहीं कालू कौवे, मैं अपने जंगल की नदियों का पानी तुम्हें कभी नहीं दूंगा। अगर हमारी नदियां भी सूख गईं तो फिर हमारा क्या होगा, इसीलिए मुझसे कोई उम्मीद मत रखना।
बस इतना कहकर उल्लू सेठ अपने जंगल में वापस चले जाते हैं। दो दिन गुजर जाते हैं। सब पक्षी प्यास के कारण काफी ज्यादा परेशान होते हैं।
अरे रे मेरा बेटा, मेरा बेटा।
अरे तोते, क्या हो गया तुम्हारे बेटे को भाई?
पापा मुझे प्यास लग रही है, मुझे पानी चाहिए, मुझे फौरन पानी चाहिए।
बस इतना कहकर वह नन्हा तोता प्यास के कारण मर जाता है।
अरे रे ये क्या हो गया, मेरा मासूम बेटा प्यास के कारण मर गया।
तोते, अगर तुम सब पक्षी बादल को नाराज नहीं करते तो तुम्हारा बेटा इस तरह प्यास से कभी नहीं मरता।
हाँ मीनू चिड़िया, तुम ठीक कह रही हो, बारिशें तो हमें बहुत फायदा देती थीं और अब तो पानी के साथ साथ हम पक्षियों के पास भोजन भी नहीं है। हम पक्षी ऐसे ही भूख प्यास से मर जाएंगे।
मीनू चिड़िया, तुम हमेशा ही ठीक कहती थी, हम मूर्ख हैं, हमें बारिश के फायदे ही नजर नहीं आते थे, परंतु अब मैं समझ गया हूँ कि बारिश ही हमारा जीवन है। मीनू चिड़िया, हम सब पक्षी बहुत शर्मिंदा हैं, भूख प्यास से अपने और अपने बच्चों के प्राण नहीं खोना चाहते। चलो हम सब पक्षी बादलों के सरदार के पास चलते हैं और जाकर उसे मनाते हैं।
फिर सारे पक्षी सरदार बादल के पास चले जाते हैं।
अरे तुम सब पक्षी यहाँ क्यों आए हो? चले जाओ यहाँ से, मुझे तुम सबसे कोई बात नहीं करनी।
सरदार बादल, हम सब पक्षियों को आपसे माफी मांगनी है, हमें क्षमा कर दें, हम सब पक्षी अपनी गलती पर बहुत शर्मिंदा हैं।
पक्षियों, तुम सबने बारिश की कदर नहीं की और अब बारिशें कभी नहीं होंगी तुम्हारे जंगल में।
सरदार जी ऐसा मत कहें, अगर बारिशें नहीं हुई तो हमारे बच्चे भूख प्यास से मर जाएंगे। हाँ सरदार जी, जंगल के पेड़ पौधे सूख रहे हैं और नदियाँ तो कब की सूख चुकी हैं। अगर बारिशें ना हुई तो हमारा पूरा जंगल बर्बाद हो जाएगा।
पक्षियों के काफी कहने पर सरदार बादल पक्षियों की बात मान जाता है।
ठीक है पक्षियों, जाओ, मैंने तुम सबको माफ किया, लेकिन आगे से कभी भी बारिश को बुरा मत कहना।
आपका बहुत शुक्रिया सरदार बादल, अब हम हमेशा ही बारिश की बहुत कदर करेंगे।
बस फिर थोड़ी ही देर के बाद जंगल में तेज बारिश शुरू हो जाती है और सब पक्षी बारिश में नहाते हैं। गर्मियों का मौसम चल रहा था। आम के पेड़ों पर काफी मीठे और रसीले आम भी लग चुके थे।
वाह वाह कालू कौवे, तुम्हारी पत्नी ने तो आम का रस बहुत ही ज्यादा स्वादिष्ट बनाया था, मजा ही आ गया पीकर तो। अरे तोते, इसमें रानी का कोई कमाल नहीं है। रानी तो हर बार ऐसा भोजन बनाती है जिसमें कोई स्वाद नहीं होता। ये सारा कमाल तो हमारे मीठे मीठे आमों का है।
दूसरी तरफ मीनू चिड़िया आम के पेड़ के पास आती है और आम के पेड़ से कहती है,
पेड़ भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमें इतने मीठे और स्वादिष्ट आम खिलाते हैं। हमें तो आपके आम खाकर ही बहुत ज्यादा आनंद आ जाता है।
मीनू चिड़िया, ये तो मुझे पता है कि मैं बहुत ही मीठे और रसीले आम देता हूँ, परंतु तुम भी तो कितनी अच्छी हो, तुम मुझसे कितनी बातें करती हो और मेरा कितना ज्यादा ख्याल रखती हो।
मीनू चिड़िया की बहन कोमल चिड़िया भी थी, जो कि मीनू चिड़िया के साथ ही रहती थी।
कोमल, मेरी शादी तो सोनू चिड़े से होगी और सोनू चिड़ा बहुत ही ज्यादा अच्छा और मेहनती है। वे अभी किसी काम से दूसरे जंगल गया हुआ है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि तुम्हारी शादी भी किसी ऐसे चिड़े के साथ हो जो कि बहुत ही मेहनती और ईमानदार हो। वो तो ठीक है मीनू चिड़िया, परंतु अब तो जंगल में ऐसा कोई भी कुंवारा चिड़ा नहीं है जिससे मेरी शादी हो जाए। इस जंगल में चिड़ा नहीं है तो कोई बात नहीं, दूसरे जंगल से आ जाएगा। तुम बस परेशान मत हुआ करो।
अगली सुबह हो जाती है, सब पक्षी आम के पेड़ के पास होते हैं।
अरे पक्षियों, आजकल मीनू चिड़िया बहुत परेशान है क्योंकि उसकी छोटी बहन से शादी करने वाला जंगल में कोई भी कुंवारा चिड़ा नहीं है।
हाँ, ये बात तो तुम ठीक कह रही हो बुलबुल, ना जाने कोमल चिड़िया की शादी किस चिड़े से होगी।
अरे पक्षियों, कोमल चिड़िया को छोड़ो और ये देखो, ये देखो पेड़ की टहनी टूट रही है। अगर ये टहनी टूट गई तो पेड़ भाई को बहुत दर्द होगा।
अरे पेड़ भाई, ये देखो आपकी ये टहनी टूटने वाली है। पक्षियों, मैं जानता हूँ कि मेरी ये टहनी टूटने वाली है और मुझे बहुत दर्द भी हो रहा है। कल रात में एक मोटी ताजी चील मेरी टहनी पर आकर बैठ गई थी, जिस कारण ये आधी टहनी टूट रही है और अब तो बस ये टहनी टूटने ही वाली है।
ये तो बहुत गलत हुआ पेड़ भाई। पक्षियों, आज के बाद कोई भी पेड़ भाई की इस टहनी पर नहीं बैठेगा, वरना ये टहनी तो पूरी ही टूट जाएगी। ठीक है पेड़ भाई, अब से हम ध्यान रखेंगे, कोई भी पक्षी आपकी इस टूटी टहनी पर नहीं बैठेगा।
वहीं दूसरी तरफ उल्लू मीनू चिड़िया के पास आता है।
मीनू चिड़िया, आज मैं तुम्हारे लिए ऐसी खबर लाया हूँ कि तुम खुश हो जाओगी।
अरे वाह उल्लू भाई, तो फिर बताइए क्या खबर है वो?
मीनू चिड़िया, तुम्हारी छोटी बहन कोमल चिड़िया के लिए दूसरे जंगल से एक बहुत पढ़े लिखे और अमीर घर का रिश्ता आया है और वे कल कोमल चिड़िया को देखने आने वाले हैं।
अरे वाह उल्लू भाई, इस खबर ने तो मुझे खुश नहीं बल्कि बहुत ज्यादा ही खुश कर दिया है।
परंतु मीनू चिड़िया, उन्होंने कल सिर्फ आम के रस की फरमाइश की है। कल तुम भोजन में उन्हें सिर्फ आम का रस पिलाना। इसमें तो कोई मुश्किल नहीं, हमारे जंगल के पेड़ भाई के आम बहुत ज्यादा ही स्वादिष्ट होते हैं।
फिर वे उल्लू वहां से चला जाता है।
अभी बहुत काम करने हैं मुझे, चलो पहले मैं बहुत सारे आम तोड़ कर ले आती हूँ।
फिर मीनू चिड़िया आम तोड़ने आम के पेड़ के पास चली जाती है। मीनू चिड़िया आम के पेड़ के पास आती है और इसे पता न होने के कारण पेड़ की टूटी हुई टहनी पर बैठ जाती है। मीनू चिड़िया के वजन के कारण वे टहनी उसी समय टूट जाती है।
आह, आह, मेरी टहनी, मेरी टहनी टूट गई। किसने मेरी टहनी तोड़ी? मेरे सामने आओ।
फिर मीनू चिड़िया पेड़ के सामने आती है तो पेड़ गुस्से से मीनू चिड़िया से कहता है,
अरे मूर्ख मीनू चिड़िया, ये तुमने क्या कर दिया? मुझे मालूम है तुम जानबूझकर मुझे तकलीफ पहुंचाने के लिए मेरी टहनी पर बैठी थी, जिस कारण मेरी टहनी टूट गई। ओह, कितना दर्द हो रहा है मुझे, मैं क्या करूं तुम्हारा?
नहीं पेड़ भाई, मुझे तो पता ही नहीं था कि आपकी पेड़ की टहनी पहले से ही कमजोर है, वरना वरना मैं बैठती ही नहीं आपकी पेड़ की टहनी पर।
आ मीनू चिड़िया, मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगा। चली जाओ यहाँ से और दोबारा कभी यहाँ मत आना। और हाँ, तुम्हारी यही सजा है कि सब पक्षी मेरे स्वादिष्ट आम खाएंगे सिवाय तुम्हारे।
अरे ये आप क्या कह रहे हैं पेड़ भाई, मुझे तो आज आम की बहुत जरूरत है, क्योंकि कल कोमल चिड़िया को देखने के लिए रिश्ते वाले आ रहे हैं और उन्होंने खास तौर पर आम का रस पीने की फरमाइश की है। अगर आप ऐसा करेंगे तो कोमल चिड़िया की शादी टूट जाएगी। आप कृपया करके मुझे अपने आम दे दें।
मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है मीनू चिड़िया, यहाँ से चली जाओ और आइंदा यहाँ फिर कभी मत आना।
फिर मीनू चिड़िया उदास होकर वहां से चली जाती है और मीनू चिड़िया कालू कौवे के पास आती है और कालू कौवे को कहती है,
कालू कौवे, मैं बहुत परेशान हूँ। मुझे तो पता ही नहीं था कि पेड़ भाई की एक टहनी बहुत कमजोर है, परंतु मैं मूर्ख जाकर उसी टहनी पर बैठ गई और पेड़ भाई की वे टहनी टूट गई, जिस कारण पेड़ भाई मुझ पर बहुत ज्यादा गुस्सा हुए और उन्होंने कहा कि आज के बाद मैं उनके एक भी आम नहीं खा सकती हूँ। तुम्हें पता है कि कल कोमल चिड़िया को देखने के लिए रिश्ते वाले आ रहे हैं और उन्होंने ये फरमाइश की है कि वे मीठा मीठा आम का रस पिएंगे, परंतु अब तो मेरे पास आम ही नहीं है, मैं उन्हें आम का रस कहाँ से पिलाऊंगी?
कालू कौवे, अब तुम ही मेरी मदद कर सकते हो। देखो तुम्हारे पास कितने सारे आम हैं, मुझे ये आम दे दो तुम। मीनू चिड़िया, पेड़ की टहनी तुमने तोड़ी और सारी गलती भी तुम्हारी, तो फिर तुम आम मांगने हमारे पास क्यों आ गई हो? देखो रानी कौवी, कालू कौवे, जब तुम दोनों मुश्किल में होते हो तो मैं ही तो तुम दोनों की मदद करती हूँ। आज मैं मुश्किल में हूँ, तुम दोनों मेरी मदद करो। नहीं नहीं मीनू चिड़िया, अगर पेड़ भाई को पता चल गया कि मैंने तुम्हें आम दिए हैं तो पेड़ भाई कहीं मुझसे नाराज भी हो सकते हैं। ना बाबा ना, मैं ऐसा कोई रिस्क नहीं ले सकता हूँ। तुम जाकर अपना कहीं और बंदोबस्त कर लो।
कालू कौवे की बात सुनकर मीनू चिड़िया उदास होकर वहां से चली जाती है।
अब कुछ नहीं हो सकता है कोमल चिड़िया, कल रिश्ते वाले आएंगे तो, परंतु तुमसे बिना रिश्ता किए ही वापस चले जाएंगे। मीनू चिड़िया, इसमें सारी गलती तुम्हारी है। तुम बेचारे पेड़ भाई की टूटी हुई टहनी पर बैठ गई, जिस कारण उनका दर्द और भी ज्यादा बढ़ गया है। कोमल चिड़िया, अगर मुझे पता होता तो भला मैं पेड़ भाई की टूटी हुई टहनी पर क्यों बैठती। अच्छा कोमल चिड़िया, तुम सो जाओ, मुझे बहुत प्यास लग रही है, मैं नदी से पानी पी कर आती हूँ।
ये कहकर मीनू चिड़िया नदी से पानी पीने के लिए चली जाती है। मीनू चिड़िया जा ही रही होती है कि उसे कहीं से चीखने की आवाज़ें सुनाई देती हैं।
बचाओ बचाओ, कोई तो मुझे बचाओ, कोई मेरी मदद करो। ये तो पेड़ भाई की आवाज लग रही है, मुझे फौरन उनके पास जाना चाहिए।
मीनू चिड़िया फौरन आम के पेड़ के पास जाती है। मीनू चिड़िया जब पेड़ के पास आती है तो वे देखती है पेड़ पर तो काफी सारी आग लगी हुई होती है।
हाय रे, इतनी सारी आग कैसे लग गई? पेड़ भाई, आप बिल्कुल भी चिंता मत करें, मैं आपको बचा लूंगी। अब क्या करूं मैं, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा। हाँ, एक काम करती हूँ, मैं बादल भैया के पास जाती हूँ।
ये कहकर मीनू चिड़िया फौरन बादल के पास चली जाती है। कुछ ही देर के बाद जंगल में बारिश होने लगती है, जिस कारण पेड़ पर लगी आग भी बुझ जाती है। थोड़ी देर के बाद बारिश भी रुक जाती है। आम का पेड़ काफी ज्यादा खुश होता है।
मीनू चिड़िया, मुझे माफ कर दो, मैंने तो बिना सोचे समझे तुम पर टहनी तोड़ने का इल्जाम लगा दिया था और तुमने तो मेरी जान बचाई। कोई बात नहीं पेड़ भाई, परंतु वे आग कैसे लगी थी? मीनू चिड़िया, कुछ देर पहले एक पक्षी जलती हुई मशाल ले जा रहा था, लेकिन ना जाने वे मशाल उसके पंजों से कैसे छूटकर मुझ पर गिर गई। तुम्हें जितने आम तोड़ने हैं तोड़ लो, अब कोई रोक टोक नहीं है।
हम्म तो इस तरह से लगी थी आग, परंतु पेड़ भाई अब आप बिल्कुल सुरक्षित हैं।
कुछ ही देर के बाद मीनू चिड़िया काफी सारे आम तोड़कर अपने घोंसले में ले जाती है। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें दूसरों के हर मुश्किल समय में उनकी मदद करनी चाहिए। अगर आप सबको ये कहानी अच्छी लगी तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।